दोस्तों, आप सभी लोगों के मोबाइल में internet button तो रहता ही है, जिससे आप केवल अपने मोबाइल में दोस्तों इंटरनेट को ON या ऑफ ही करते होंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है आपके मोबाइल में जो इंटरनेट रहता है इसके अंदर चार ऐसी अल्टीमेट खतरनाक ट्रिक छिपी हुई है। यदि आप मोबाइल में इंटरनेट चलाते हो दोस्तों, तो मैं कहता हूँ इन चारों ट्रिक्स के बारे में आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो चार ट्रिक है इनको यदि आप जान जाते हो तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। इन फ्यूचर आपकी बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम रहती है दोस्तों, उनका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। आप सोचते हो कि ऐसा नहीं वैसा होना चाहिए, वैसा नहीं ऐसा होना चाहिए, तो उन सभी क्वेश्चंस के आंसर भी आपको आपके मोबाइल के इंटरनेट के इस बटन से रिलेटेड जो भी है ओके वो आपको मिल जाएंगे। आपके मोबाइल की जो इंटरनेट है ओके, यदि आप डेली यूज करते हैं तो आपको इन चार लेटेस्ट ट्रिक के बारे में पता होना ही चाहिए ओके। तो ये चार खतरनाक ट्रिक कौन सी है इंटरनेट को लेकर, अब थोड़ा वीडियो को ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, यदि आपके मोबाइल में internet button है, आप इंटरनेट यूज करते हैं अपने मोबाइल के अंदर, तो आपको आज मैं जो चार अल्टीमेट खतरनाक ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं, इनके बारे में आपको पता होना ही चाहिए यदि आप अपने मोबाइल में इंटरनेट को यूज करते हैं तो। अब दोस्तों पहली ट्रिक की ओर बढ़ते हैं। पहली ट्रिक कौन सी है, लेकिन दोस्तों चारों के चारों आपको ध्यान से देखनी है। जो चार नंबर की ट्रिक है वो बहुत ज्यादा वीआईपी होने वाली है आज की इस video में। अब दोस्तों बात करते हैं पहली ट्रिक की। पहली ट्रिक क्या है, जो जो कि आपके मोबाइल के इस बटन, जो जो बटन है इंटरनेट का, इसमें जो है छिपी हुई है। दोस्तों जब आप अपने मोबाइल के इस बटन पर आते हो तो आपको करना क्या है, यहाँ पर इस तरीके से दबाकर होल्ड करना है ओके, पहले ट्रिक के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर ट्रिक क्या है पहले वो हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। दोस्तों कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि यार आ, मतलब कि जैसे आप सभी लोगों को पता है कि यदि हम कोई भी ओपन वाईफाई या फिर कोई भी वाईफाई यूज़ करते हैं तो हमारे मोबाइल में जो है वायरसेस आ सकते हैं, हमारा मोबाइल जो है एक तरीके से हैक भी किया जा सकता है। कुछ लोग तो यहाँ तक मानते हैं कि यदि आप वाईफाई यूज़ करते हैं जो कि अनसेफ है, ओपन वाईफाई है, तो वहाँ पर हमें इंटरनेट बैंकिंग भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। लेकिन दोस्तों कुछ एक लालच रहता है मन में कि फ्री का वाईफाई मिल जाए तो मैं इस मूवी को डाउनलोड कर लूँ ओके, फ्री का वाईफाई मिल जाए तो मैं ये सब कुछ देख लूँ। लेकिन ये टेंशन भी दिमाग में बनी रहती है कि हमारे मोबाइल में हो कुछ ना, लेकिन हम वाईफाई को यूज पूरा दबा के करें जो भी हमें फ्री में कहीं से मिल जाए ओके। तो यदि आप कुछ इस तरह की ट्रिक लगाना चाहते हो अपने मोबाइल में तो आपका मोबाइल बिल्कुल सेफ रहेगा और आप कितना भी वाईफाई यूज जो है कर लेना। इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, इस तरीके से पहले ट्रिक को अप्लाई करना है, यहाँ पर इस तरीके से होल्ड करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा mobile data only apps okay. यहाँ पर इसको ON नहीं करेंगे आप, इसको इसके ऊपर इस तरीके से क्लिक करेंगे ओके। इस फीचर का काम क्या है आपके मोबाइल में वो मैं आपको बता देता हूँ। यदि आपका वाईफाई भी ON है तब भी यहाँ पर जो आप एप्लीकेशन सेलेक्ट करेंगे उस एप्लीकेशन में आपके मोबाइल का इंटरनेट ही जाएगा, वाईफाई का नहीं जाएगा। जो भी आप इंटरनेट से लेना लेन देन करते हो, यानी कि बैंकिंग से रिलेटेड जो भी आपकी एप्लीकेशन है, ओके, फ़ोन पे, गूगल पे या कोई एसबीआई की एप्लीकेशन, तो उनमें आप क्या आप क्या कर सकते हो, इस सेटिंग को ON करके उन सभी एप्लीकेशंस को यहाँ से ON कर सकते हो जिनसे कि आप जो है ये काम करते हो। ओके दोस्तों, बैंकिंग से रिलेटेड। इससे क्या होगा, आप फ्री का वाईफाई यूज भी करेंगे, लेकिन जो आपकी बैंक से रिलेटेड एप्लीकेशन है उनमें वाईफाई का इंटरनेट नहीं जाएगा, ओके, और वो जो है टेंशन फ्री आप जो है रहेंगे। तो आप इस सेटिंग को यहाँ पर जो है यूज कर सकते हो। अब दोस्तों बात करेंगे सेकंड ट्रिक की। सेकंड ट्रिक क्या है दोस्तों, बहुत ही अल्टीमेट ट्रिक है दोस्तों, इसका आपको पता होना ही चाहिए यदि आप इंटरनेट को यूज करते हैं। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका मोबाइल खोया जाता है और आपको उसको ट्रैक करना है, ओके, लेकिन मुझे पता है दोस्तों, क्योंकि मेरे पास तो बहुत ज़्यादा कॉल एसएमएस मेल आते हैं कि हमें अपना खोया हुआ मोबाइल ट्रैक करना है, लेकिन वो नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है दोस्तों? क्योंकि आप एक गलती करके रखते हो इंटरनेट से रिलेटेड अपने मोबाइल के अंदर, उसकी वजह से वो जो है ट्रैक नहीं हो पाता है। मान लिया कि आपका मोबाइल खोया गया, ओके, अगले मोबाइल, अगले बंदे के वो मोबाइल आपका हाथ में आया, ओके, तो उस कंडीशन में वो बंदा सबसे पहले क्या काम करेगा, आपका इंटरनेट जो है बंद कर देगा। बैटरी तो वो निकाल नहीं सकता है ना, और यदि वो स्विच ऑफ करने की कोशिश करेगा तो वहाँ पर जो है मोबाइल पासवर्ड मांगेगा, ओके, फिर वो क्या काम करेगा, आपके मोबाइल का इंटरनेट ही बंद कर देगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, आपका मोबाइल ट्रैक नहीं हो पाता है, ओके। तो यदि आप चाहते हो कि आपका मोबाइल ट्रैक हो जाए, क्योंकि दोस्तों इतनी जल्दी तो आजकल नहीं तो कोई सिम निकाल पाता, ओके, सिम इंजेक्टर नहीं मिलता है, बहुत पतला रहता है, बैटरी वो अंदर से निकाल नहीं पाता है, स्विच ऑफ मोबाइल को कर नहीं पाता है, तो ट्रैक करना आसान हो जाता है 3-4 घंटे के अंदर यदि आप कर सकते हो तो। लेकिन उससे पहले आपको अपने मोबाइल में एक सेटिंग करके रखनी पड़ती है इंटरनेट से रिलेटेड। वो क्या है, आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम रहता है लॉक स्क्रीन, या फिर आपके मोबाइल में सिक्योरिटी के नाम से होगा। तो आपको यहां पर चले जाना है लॉक स्क्रीन वाले सेटिंग में। यहां पर आप दोस्तों आने के बाद आपको एक सेटिंग ढूंढनी है जिसका नाम रहता है सिक्योर लॉक सेटिंग। इस पर क्लिक करना है। यहां पर आपको अपना पैटर्न पिन डाल देना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक नेटवर्क एंड सिक्योरिटी। आपको ये लॉक कर देना है इसको ON करके। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल का लॉक, मतलब कि जो आपके मोबाइल की सिक्योरिटी है वो लॉक हो जाएगी नेटवर्क की, ओके। अब यदि कोई दोस्तों आपका मोबाइल चोरी हो जाता है और वो बंदा आपके मोबाइल का जो है लॉक खोलने की कोशिश करता है, ओके, स्विच ऑफ करने की कोशिश करता है, सॉरी, तो स्विच ऑफ तो ये नहीं होगा, ओके, क्योंकि ये जो है आपसे पासवर्ड मांगेगा। और यदि वो यहाँ पर जो है इंटरनेट को बंद करने की कोशिश करेगा तो इंटरनेट भी बंद नहीं होगा, यहाँ पर भी आपसे पासवर्ड जो है मांगेगा, आप लोग देख सकते हो, ओके। तो इससे आपका मोबाइल ट्रैक होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसलिए पहले ही आपको अपने मोबाइल में ये सेटिंग जो है करके रखनी चाहिए। अब दोस्तों बात करेंगे थर्ड ट्रिक की। थर्ड ट्रिक पर दोस्तों बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे थे आप लोगों के, वो क्या है थोड़ा ध्यान से देखना। यदि दोस्तों आप अपने मोबाइल के सेटिंग में जाएंगे, कनेक्शन सेटिंग में चले जाएंगे, तो दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है मोबाइल नेटवर्क का, ओके। अब दोस्तों आप लोगों के बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे थे कि हमारे मोबाइल में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंटरनेट को लेकर कि यदि हमारे पास एक सिम पर किसी की कॉल आ रही है तो दूसरे सिम का इंटरनेट बंद हो जाता है, है ना, या फिर दूसरे सिम पर कॉल आ रही है तो पहले सिम का इंटरनेट बंद हो बंद हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम ना हो, चाहे किसी की कॉल आए तो दोनों सिम में जो है इंटरनेट बाकायदा चलता रहे, वो चाहे वाईफाई से चले वो चाहे सिम से चले, लेकिन आपका इंटरनेट जो है ना रुके। ओके, तो इसके लिए आपको मोबाइल नेटवर्क वाली सेटिंग में जाकर एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर allow all SIM to use data in call, तो इस पर आप क्लिक कर देंगे। इसका मतलब हो गया allow all SIM to use data in call, यानी कि जब आपकी कॉल आए तो सभी सिम को हमने अलाउ कर दिया है इंटरनेट को यूज करने के लिए, वो चाहे वाईफाई से मिले वो चाहे जो है वो खुद ही अपने सिम से इंटरनेट आपको दे। ओके, लेकिन दोनों सिम स्लॉट में आपको इंटरनेट जो है मिलता रहेगा। ओके, इससे क्या होगा, एक के एक पर कॉल आ रही है तो दूसरे पर जो है व्हाट्सएप मैसेज भी किसी का आ रहा है तो उसको भी आप जो है देख सकते हो। तो इस प्रॉब्लम का आपको सोल्यूशन मिल जाएगा ये वाली केवल एक सेटिंग करने से। ओके, अब दोस्तों एक चीज़ और है जो कि मैं आपको कह रहा था कि चार नंबर की सेटिंग आपके लिए वीआईपी रहने वाली है। ये सेटिंग क्या है दोस्तों? दोस्तों कभी भी आपको एक गलती नहीं करनी चाहिए। वो क्या है कि आप जब अपना मोबाइल में इंटरनेट यूज करते हैं तो आप कभी भी एक ऐसी सिक्योरिटी नहीं लगाते हो कि जिससे कि आपके मोबाइल में आ, मतलब कि कोई भी इन्फेक्टेड किसी वेबसाइट पर यदि आप चले जाते हो और जो है आपके मोबाइल को उसमें जो है वायरस जो है घुसा दे वो वेबसाइट। ओके, तो आपको पता नहीं रहता है ना, आप कुछ भी इंटरनेट पर सर्च कर रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको हमेशा अपने मोबाइल में एक सेटिंग करके रखनी चाहिए कि यदि आप किसी भी वेबसाइट पर किसी भी एप्लीकेशन में कुछ भी गड़बड़ी कर ले, ओके, आपको तो पता नहीं रहता है कि उस वेबसाइट से कौन सा वायरस डाउनलोड हो सकता है, क्या हो सकता है, तो वहाँ से वो जो वायरस है वो आपके मोबाइल में ना घुसे यदि आप किसी ऐसी वेबसाइट पर या फिर एप्लीकेशन पर विजिट भी कर लेते हो। तो यहाँ पर आपको सेटिंग क्या करनी होगी, इसके लिए आपको जाना है इसके लिए अपने मोबाइल की सेटिंग में, यहाँ पर सर्च ऑप्शन में आपको टाइप करना है इंटरनेट सेटिंग। जैसे ही आप इंटरनेट सेटिंग को सर्च करते हैं, यहाँ पर आपको इंटरनेट सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों अब प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर आपको चले जाना है। यहाँ पर थोड़ा नीचे जाना है, यहाँ पर अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्मार्ट एंटी ट्रैकिंग, इस पर आप जो है क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यदि आप किसी ऐसी वेबसाइट पर क्लिक भी करते हो जो कि आपको ट्रैक करने की कोशिश कर रही हो, ओके, या फिर आ, मतलब आपके मोबाइल में वो वायरस छोड़ सकती है, ओके, या ऐसा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके छोड़ सकती है आपके मोबाइल में जो कि आपको ट्रैक करे, ओके, एक तरीके से आपको स्पाई करे, तो उसके लिए आप यहाँ पर ऑलवेज पर क्लिक रखें। स्मार्ट एंटी ट्रैकिंग जो फीचर है ये ऑलवेज ऑलवेज एक्टिव रहेगा, जिससे कि आपके मोबाइल में इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम इंटरनेट को यूज करते हुए नहीं आएगी। ओके, तो ये चार ट्रिक थी दोस्तों जो मुझे आपको बतानी थी, इनको आपको अप्लाई जरूर करके रखना चाहिए यदि आप अपने मोबाइल में इंटरनेट जो है चलाते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कुछ ना सीखने को मिला होगा, तो वीडियो को प्यारा सा लाइक करना। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।